नमस्कार दोस्तों, आप सभी का lawsikho के news in flash में। तो चलिए देखते हैं आज का समाचार। आज की जो पहली खबर है ये है Civil Aviation Security. इन्हें इसका नया प्रमुख मिल चुका है नासिर कमल, 1986 आईपीएस बैच उत्तर प्रदेश के कैडर के ये आते हैं और इन्हें अब new chief बनाया गया है Civil Aviation Security का। आपको बता दूं कि Director General of Bureau of Civil Aviation Security BCAS जो है ये Ministry of Civil Aviation के अंतर्गत आता है और इनका जो टेन्योर है ये 31 जुलाई 2022 तक रहेगा। इसी के साथ आपको बता दूं कि इनका जो अपॉइंटमेंट है ये अपॉइंटमेंट्स कमेटी ऑफ कैबिनेट के द्वारा किया गया है जो कि प्राइम मिनिस्टर के द्वारा हेड की जाती है। अगली खबर है तेलंगाना के रामप्पा टेम्पल, टेम्पल के बारे में। रामप्पा मंदिर जो है इसे यूनेस्को का World Heritage tag जो है वो मिल चुका है। 13वीं शताब्दी का ये मंदिर है जो कि पालमपेट तेलंगाना में स्थित है। तो रामलिंगेश्वर टेम्पल जो है इसे ये टेम्पल मिला है, इसे शॉर्ट में रामप्पा टेम्पल भी कहा जाता है। ये इसके आर्किटेक्ट स्कल्प्टर, इसके जो निर्माण करता थे रामप्पा, उनके नाम पर इसका नाम रखा गया और ये कुछ उन चुनिंदा मंदिरों में है जिनका नाम उसके निर्माताकार के नाम पर रखा गया है। तो ये टेम्पल जो है ये बारह सौ, बारह सौ तेरह एडी में बनाए जाने की आशंका है, जिस तरीके से पाया गया है उस समय पर, उस समय पे इस तेलंगाना क्षेत्र में काकतीय रूलर हुआ करते थे, उनके द्वारा ये बनाया गया है। काकतीय गणपति देवा के अंडर ये बनाया गया है। चीफ कमांडर रुद्र सामिनी की अथॉरिटी के अंडर ये बना है। उस वक्त रनाकुंडे, इन अतुकुरु प्रोविंस, उस वक्त, अ, अतुकुरु प्रांत हुआ करता था, उसके अंतर्गत ये बनाया गया है। तो आपको बता दूं ये जो टेम्पल है ये पालमपेट विलेज जो कि वेंकटपुर मंडल के अंतर्गत आता है, तेलंगाना के मुलुगु डिस्ट्रिक्ट में, मुलुगु जिले में। मुलुगु जिला जो है ये पहले वारंगल डिस्ट्रिक्ट का ही पार्ट हुआ करता था और फिर वो अब अलग होकर एक नया डिस्ट्रिक्ट बना है। चलिए अगली खबर जो है ये प्रधानमंत्री के unite India movement के बारे में है। क्या यह you unite movement? जैसे कि हम सबको पता है कि 75 वर्ष पूर्ण होने वाले हैं हमारे स्वतंत्रता को, अमृत महोत्सव बनाओ, बनाया जाना है। तो इसी उपलक्ष्य में यहाँ पर प्रधानमंत्री जी ने यह आह्वान किया है कि भारत जोड़ो आंदोलन हमें शुरू करना है। भारत जोड़ो आंदोलन जो है ये महात्मा गांधी के quit India movement, quit India और भारत छोड़ो आंदोलन के समान ही है। वहां पर हमने अंग्रेजों की छोड़ने की बात करी थी और इस मूवमेंट के अंतर्गत हम भारत को यूनाइट, एकता स्थापित करने की बात करेंगे कि किस तरीके से हमारे देश में अनेकता में भी एकता है। नेशन फर्स्ट ऑलवेज फर्स्ट, मतलब यहाँ पर नेशन को, हमारे राष्ट्र को सबसे पहले रखना है। उसके अलावा जो अगली खबर है ये Kargil Vijay Diwas के बारे में है। तो आज ही के दिन 26 जुलाई 1999 को 1999 में यहाँ पर भारत ने पाकिस्तान को हरा के कारगिल और द्रास जो एरिया है वो वापस पुनः जीता था। तो ये हमारा 22वां Kargil Vijay Diwas है और इसी उपलक्ष्य में रामनाथ कोविंद जो हमारे राष्ट्रपति है ये द्रास जो कि लद्दाख में स्थित है वहाँ पर विजिट करने वाले हैं। तो 1999 में ये कॉन्फ्लिक्ट हुआ था, करीब 60 दिनों तक ये कॉन्फ्लिक्ट चला था और उसके बाद में आखिरकार हमने कारगिल वाले एरिया को पुनः हमारे पास में ले लिया। तो, तो यहाँ पर शौर्य और जो बलिदान दिया है ऑपरेशन विजय, ऑपरेशन विजय कारगिल पुनः जीतने के लिए शुरू किया गया था, इसीलिए यहाँ पर हम इसे बनाते हैं और इसीलिए इसका नाम Kargil Vijay Diwas है। अगली खबर जो है ये है I-STEM के बारे में। इसका Phase-II जो है उसमें पहुंच गया है। तो Indian science technology and engineering facility map I-STEM, the national web portal for sharing R&D facility and formally launched in January 2020। तो I-STEM जो है ये the Indian science technology engineering facility map है। इसका उद्देश्य है कि जो रिसर्च है उसको, रिसर्चर्स है उसे यहाँ पर रिसोर्सेज के साथ, मतलब जो अनुसंधान करता है उन्हें संसाधनों के साथ जोड़ना इसका मुख्य काम है। तो हाल ही में इसके Phase-II में इसका नया पोर्टल यहाँ पर लॉन्च किया गया है जो है W W W dot I stem dot G O V dot I N. ये एक इनिशिएटिव है office of principal scientific adviser to government of India. तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के जो वैज्ञानिक सलाहकार है, मुख्य वैज्ञानिक सलाहकार है, उनका ये इनिशिएटिव है। I-STEM का गोल जैसे कि मैंने बताया कि प्रौद्योगिकी, ये यहाँ पर रिसर्चर अनुसंधानकर्ता और संसाधनों को रिसर्चर्स और रिसोर्सेज को लिंक करता है। तो उसी के साथ में यहाँ पे हमारे देश में प्रौद्योगिकी को बढ़ावा देना, उसी के साथ में साइंटिफिक इक्विपमेंट जो है उन्हें डेवलप करना, हमारे इंडिजीनियस नॉलेज को साइंस के साथ में जोड़कर देश और विश्व के, अ, कल्याण के लिए प्रस्तुत करना, ये कुछ उद्देश्य है I-STEM के। तो चलिए आज का जो हमारा news in flash है वो यही समाप्त होता है। मुझे सुनने के लिए आप सभी का धन्यवाद। Thank you, stay tuned to lawsikho।